bihar में जहरीली शराब से लगभग 50 लोगों की मौत हो चुकी है। आपको बता दें कि पिछला आंकड़ा देखा जाए तो 11 महीने में 85 लोगों की मौत हुई, ये सरकारी आंकड़ा है। और साथ ही ज़मीनी स्तर पर जो बात है वो कुछ और है। एक बार फिर से मुख्यमंत्री ने शराबबंदी की समीक्षा की बात कही है। सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए, क्या कुछ कह रहे हैं मुख्यमंत्री Nitish Kumar.
दो नंबरी काम करता तो यही सब नतीजा होता। कितना बुरा चीज़ है। बल्कि हम तो पूरे तौर पर पूरे राज्य में, और हमने तो आपको बता दिया कि एक मीटिंग तो हमने कर ली और 16 तारीख को हमारी पूरी मीटिंग है, पूरे हर जिले से लेकर के सबका पूरे तौर पर उसकी हम समीक्षा करेंगे और सबको कह दिया है कि एक एक चीज़ को देख लीजिए और कहाँ पर ये सब इंसिडेंट हो रहा है। कई जगह पर तो रोज़ पकड़ाता है, लेकिन जहाँ पर नहीं पकड़ाता है तो मान लीजिए कि अगर कोई कहीं बाहर से आ रहा है और अगर वो पकड़ाया 4 जिले के बाद, 2 जिले के बाद, 1 जिले, वहाँ क्यों नहीं पकड़ाया, कोई चीज़ आ रहा वहाँ क्यों नहीं देखा है। तो हमने ये बात कह दिया है सब लोगों को, डीजीपी को, चीफ सेक्रेटरी को, सब लोगों को ये बात कह दिया, संबंधित अधिकारियों को, कि इस पर एक एक चीज़ पर नज़र रख लीजिए कि कौन नहीं कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है, क्यों इस तरह से हो रहा है। हालांकि प्रतिदिन अनेक जगहों पर लोग पकड़ा रहे हैं, लेकिन एक एक चीज़ को देखिए और देखने के बाद जो ज़रूरी कदम उठाइए, जो इसके लिए जिम्मेवार है, जिसको ससमय करना चाहिए था, अगर वो ससमय नहीं कर रहा है कार्रवाई तो उस पर भी एक्शन लेना, ये सब चीज़ तो करना है। और आप जानते हैं कि इतना काम किया जा रहा है और सब चीज़ के बावजूद इतना साल बीत गया है, तो अनेक लोग तो धंधा में रहता ही है और कुछ लोग तो गड़बड़ी करने वाले हम तो बराबर कहते रहते हैं, लेकिन जितनी तेज़ी से जो भी कार्रवाई होनी है वो कार्रवाई तो हो ही, लेकिन इसके साथ साथ अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है। हम लोगों ने शुरू में इतना अवेयरनेस लाया, लोग इसमें कितना सहमत रहे, आज भी सहमत हैं, कुछ लोग गड़बड़ी करने वाले लोग, सर्टेन लोग। तो ऐसी स्थिति में फिर से नए सिरे से और भी, मैंने दूसरी बात कि और ज़्यादा फिर अवेयरनेस के लिए हम लोग काम करेंगे। एक तो एक्शन के लिए जिनको जिम्मेवारी हो करें, और दूसरा फिर बड़े पैमाने पर हम लोग चलेंगे। 16 तारीख को सब कुछ तय करेंगे कि पूरा का पूरा फिर से एक बार चारों तरफ पर, और महिलाओं के कहने पर सब कुछ हुआ तो हर जगह लोग देखे, कहीं पर भी हम लोगों ने कमेटी वगैरह सब बना दिया, भाई कोई कंप्लेन क्यों नहीं कर रहा, या कंप्लेन कर रहा तो सॉल्यूशन हुआ या नहीं हुआ। हमने पिछली तो समीक्षा की थी, अब फिर तो करेंगे हम 16 तारीख, जितना समय लगेगा एक एक बात हमने बता दिया करेंगे, और इस पर जितना जो संभव है उचित कार्रवाई करने का वो जरूर करेंगे। और दूसरी बात है अवेयरनेस के लिए, जागरूकता के लिए भी बहुत ज़रूरी है करना, ये सबके हित में कर रहे हैं। और बार बार हम लोग बराबर कहते रहे कि साहब शराब पीना कितना स्वास्थ्य के लिए खतरनाक है, World health organisation.
तो देखा आपने किस तरीके से मुख्यमंत्री ने कहा है कि इस पर हम लोग संज्ञान ले रहे हैं और इसके लिए अलग टीम भी बनाई गई है, टोल फ्री नंबर भी जारी किया गया है, लोगों को कंप्लेन करना चाहिए। हालांकि अभी बहुत कम कंप्लेन आ रहे हैं और हम लोग ये चीज़ की भी समीक्षा कर रहे हैं कि जो कंप्लेन आ रहे हैं उसका निष्पादन सही तरीके से हो पा रहा है या नहीं। उन्होंने कहा कि 16 तारीख को हम लोग बैठक करने वाले हैं और इसके बाद बड़े स्तर पे कार्रवाई की जाएगी, बड़े स्तर पे फिर से एक बार शराबबंदी को लेकर अभियान चलाया जाएगा। तो देखने वाली बात यह हो कि लगातार जहरीली शराब से लोगों की मौत हो रही है और लगातार bihar के तमाम जिले से ये खबर निकलकर सामने आ रही है। ऐसे समय में जब bihar में पर्व हो, फेस्टिवल्स हैं, छठ और दिवाली हो रहे हैं, ऐसे में बाहर से बहुत सारे लोग bihar में आते हैं और साथ ही पंचायत चुनाव चल रहे हैं, तो इसको लेकर कई बार सरकार की तरफ से ये बातें सामने आई है कि पंचायत चुनाव में बड़े स्तर पर शराब का खेल चलता है, इसलिए इस तरह के जो कार्य हैं निकल कर सामने आ रहे हैं और जहरीली शराब से लोगों की मौत लगातार बढ़ते जा रही है। तो मुख्यमंत्री ने साफ तौर पर कहा है कि 16 तारीख को वो समीक्षा बैठक करेंगे और 16 तारीख को ही शराबबंदी पर कई बड़े फैसले लिए जा सकते हैं।